हलो दियर इस्टुटेंट आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पंडित अर्जुन प्रसात रिपार्ठी इसमारा की इंटर गालेजपर क्लास 12 के पिछले वीडियो में हमने बढ़ा था कोथनांक और कोथनांक के उन्नैन के बारे में कोथनांक वाताप होता है जिस पर कोई द्रव वास्प में बदल जाता है तथा कोथनांक उन्नैन क्या है कि जब हम किसी द्रव में कोई आवास्प सिल्प दार्थ मिलाते हैं तो उसका कोथनांक थोड़ा बढ़ जाता है जिसे हम कहते थे कुतनांक का उन्यन और आज हमें पढ़ना है हिमांक का उन्यमन हिमांक क्या है? हिमांक वह थाप है जिस पर कोई द्रव ठो सवस्था में परिवर्तित हो जाता है यानि हिमांक वह थाप है उसी को हम कहते हैं क्या हिमांक का अउनमन तो लिखेंगे इसे वहताप जिस पर कोई द्रो गैस यानि वास्प में परिवर्तित हो जाता है वहताप जिस पर कोई द्रो गैस यानि वास्प में परिवर्तित हो जाता है उसे हम हमांक कहते हैं जब किसी बिलायक में जब किसी बिलायक में कोई आवास्प सील पदार्थ आवास्प सील पदार्थ मिलाया जाता है तो बिलायन का हमांक कम हो जाता है तो हम लिख सकते हैं कि किसी अवास्प सील पदार्थ को मिलाने से हमांक में होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं हमांक का आवनमन किसी अवास्प सील पदार्थ को जब मिलाया जाता है तो बिलायन का हमांक कम हो जाता है जिसे हमांक का आवनमन कहते हैं इसे एक तरह से और लिख सकते हैं बिलायक और बिलायन के हमांक का अंतर बिलायक और बिलायन के हमांक का अंतर हमांक का आवनमन कहलाता है फिर लिखेंगे यदि किसी बिलायक का यदि किसी बिलायक का यदि किसी बिलायक का हिमांक T0 और बिलायक का हिमांक T है तो हिमांक का आउनमन बराबर तो हिमांक का आउनमन हिमांक का आउनमन को हम लिखेंगे डेल्टा T यप से तो हिमांक का आउनमन डेल्टा T यप बराबर बिलायक का हिमांक T0 माइनस बिलैन का हिमांक T T0 माइनस T यानि बिलायक के हिमांक में से बिलैन का हिमांक हम घटा देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा हिमांक का अउनमन अब हमें पढ़ना है हिमांक अउनमन से अनुभार की गड़ना यानि हिमांक अउनमन अगर हमें पता हो तो हम किसी पदार्थ का अनुभार ग्याद कर सकते हैं कैसे? माना किसी यदि किसी अवास्पसील पदार्थ का अनुभार्यम है यदि किसी अवास्पसील पदार्थ का अनुभार्यम है तो उसके अणुभार्यम और हिमांक आउनमन डेल्टा टी अप में निम लिखी संबंध होते हैं में निम लिखी संबंध होता है देखिए यम क्या है किसी पदार्थ का अणुभार तो किसी पदार्थ का अणुभार यम बराबर होता है एक हजार के यफ डबलू इसमाल डबलू रहेगा उपर की तरब बटे डेल्टा टी यफ कैप्टल डबलू ये हो गया किसी बिलैन के अणुभार या किसी पदार्थ के अणुभार और उसके हिमांक अउनमन में संबंध जहाई यम क्या है यम अवास्पसील पदार्थ का अणुभार हो गया और के यफ क्या है के यफ है मोलल अउनमन इस्थिरांक मोलल अउनमन इस्थिरांक इस्माल डबलू क्या है अवास्पसील पदार्थ का भार अवास्पसील पदार्थ का भार डेल्टा टी एफ क्या है डेल्टा टी एफ हिमांक में होने वाली कमी यानि हिमांक अउनमन डेल्टा टी एफ हिमांक अउनमन और कैप्टल डबलू क्या है बिलायक का बार कैप्टल डबलू बिलायक का बार हमें एक छीज और मिल गई अब पढ़नाए में मोलल आउनमन, इस्थिरांग क्या है, जो भी हमने लिखा था, केयफ, मोलल आउनमन, इस्थिरांग क्या है, जब किसी एक किलो ग्राम बिलायक में हम, किसी विद्दुत अनपघट्ड पदार्थ का एक मॉल मिलाते हैं, तब जो उसके हिमांक में कमी होती है यानि हिमांक का आउनमन होता है वही कहलाता है मोलल आउनमन इस्थिराद यानि एक किलोग्राम बिलायक में किसी बिद्युत अनप घट अवास पसील पदार्थ का किसी बिद्युत अनप घट अवास पसील पदार्थ का एक मोल गोलने पर अवास पसील पदार्थ का एक मोल गोलने पर हिमांक में होने वाली कमी यानि हिमांक आउनमन हिमांक आउनमन उस बिलैन का मोलल अवनमन इस्थिरांक कहलाता है मोलल अवनमन इस्थिरांक कहलाता है हिमांक आउनमन से अणभार की गड़ना करने के लिए हिमांक आउनमन से अणभार की गड़ना करने के लिए तो आईए ये सवाल हल करते हैं 0.48 ग्राम कार्बनिक योगिक को 10.6 ग्राम बेंजीन में घोलने पर हिमांक में 1.8 डिगरी सेंटिक्रेट की कमी होई यानि हिमांक का आउनमन 1.8 डिगरी सेंटिक्रेट योगिक का अणभार हमें पता करना है योगिक का अणभार यम हमें पता करना है और हम जानते हैं यम बराबर क्या होता है एक हजार के एफ इसमाल डबलू बटे डेल्टा टी एफ कैपिटल डबलू तो अब देखिए सवाल में क्या क्या हमें दिया है 0.48 ग्राम कार्बनीक योगिक का भार हो गया योगिक का भार योगिक का भार इसमाल डबलू बराबर 0.48 ग्राम उसके बाद योगिक को 10.6 ग्राम बेंजीन में घोलने पर यानि बेंजीन हो गया बिलायक का भार capital W बिलायक बिलायक का भार capital W बराबर 10.6 ग्राम घोलने पर हिमांक में 1.8 डिग्री सेंटिग्रेट की कमी हुई यानि हिमांक आउनमन 1.8 डिग्री सेंटिग्रेट हिमांक आउनमन को हम लिखते हैं डेल्टा टी अप से हिमांक आउनमन डेल्टा टी अप बराबर 1.8 डिग्री सेंटिग्रेट और बैंजीन का molal onamon इस्थिरांग पता है हमें 5 डिग्री सेंटीग्रेट molal inverse यानि के एफ बराबर के एफ बराबर 5 डिग्री सेंटीग्रेट molal inverse अब इसी वाले फार्मूला पर इन सब का मान हमें रखना है तो हमें पता हो जाएगा यम यम बराबर 1000 कुन के अफ की जगा पर कितना है 5 है तो 5 लिखेंगे और इसमाल डबलू कितना है 0.48 ग्राम 0.48 ग्राम बटा डेल्टा टी अफ कितना है 1.8 डिग्री सेंटीग्रेट और फिर कैपिटल डबलू कितना है 10.6 डिग्री सेंटीग्रेट 10.6 gram 10.6 gram अब क्या करेंगे इसे हम solve कर लेते हैं यहां का दस्मलों यहां के दस्मलों से हटा देंगे तो यहां दस्मलों के बाद 2 अंग था यहां भी 2 अंग कर लेंगे 0 बढ़ा के अब हम इसे काट सकते हैं 12 से 12 चोके 48 और 12 एककम 12 6 बचा और 6 के बगल 0 यानी 60 12 पंचे 60 हो गया 15 बचा अब इस 15 को हम 5 से काट सकते हैं 5 दिया 15 अब यहां गया 3 और यहां है गुणे 10 दसमलो 6 फिर लेख लेते हैं इदर 1000 गुणे 4 बटे 3 गुणे 10 दसमलो 6 यहां का भी 10 मलो हटा देंगे तो दसमलो के बाद एक अंख है तो एक 0 यहां बढ़ा देंगे आप क्या करेंगे अब इसे हम 2 से भी काट सकते हैं तो 2 को 20 बार गुणा करेंगे तो 40 आज आएगा फिर 2 पंचे 10 और 2 तिया 6 यह मराबर हमारा आ गया 1000 गुणे 20 यानि 20,000 हो गया उपर और बटे तीरपन को जब 3 से गुणा करेंगे तो आएगा अब 169 को जब हम 20,000 169 से 20,000 को जब हम भाग करेंगे तो आएगा आपका 125,7,8,6,1 ऐसे कुछ आएगा अब इसे जब 7,8,6 आ रहा है तो हम लगबग लिख सकते हैं 125,8 यह हो गया अड़ुभार तो अड़ुभार को हम किसी यूनिट में नहीं लिखते हैं डारेक लिख देते हैं तो लिख देंगे यह बराबर 125,8 यही हमारा एंसर हो गया